दोस्तों, तारक मेहता का उल्टा चश्मा में जो स्टोरी चल रही थी, जब जेठालाल और चंपक चाचा और मतलब बेसिकली गड़ा फैमिली को डिनर करना होता है, लेकिन दोस्तों क्योंकि सिलेंडर तो बबीता के घर दे दिया होता है तो उसके बाद वो बाहर खाना खाने जा रहे होते हैं। लेकिन दोस्तों, जैसा कि हमें अनुमान था कि जो गड़ा फैमिली है वो बबीता और अय्यर के साथ डिनर कर सकती है तो बिल्कुल वैसा ही हुआ और ये स्टोरी यहाँ पर खत्म हो गई। और इसके बाद दोस्तों जो अपकमिंग प्रोमो है उसमें जो पोपटलाल है वो सरकार के खिलाफ आंदोलन करने की बात करता है। अब दोस्तों जैसे ही वो सरकार के फैसले के खिलाफ आंदोलन करने की बात करता है तो मेरे को तो ऐसा लगा, या आप में से भी काफी सारे लोगों को लगा होगा कि फाइनली अब किसान आंदोलन की बात होने वाली है, या महंगाई की बात होने वाली है, या जो पेट्रोल डीजल के प्राइसेस बढ़ गए हैं उनकी बात होने वाली है, या फिर जो गवर्नमेंट प्राइवेटाइजेशन करती जा रही है गवर्नमेंट प्रॉपर्टीज को उनकी बात होने वाली है। लेकिन वैसा कुछ भी नहीं, बल्कि ये तो बात होने वाली है कि गवर्नमेंट ने दूसरी शादी करने पर आधा खर्चा देने का फैसला किया है। मतलब ये कौन सी पॉलिसी है जो गवर्नमेंट ने बनाई है। हालांकि इसका कोई मजाक में ही न्यूज़ वगैरह दिखाई जाएगी शो के अंदर और इसको ऐसे मजाक में ही दिखा दिया जाएगा और इस पर कोई डेडिकेटेड स्टोरी नहीं होने वाली है, जहां तक मेरा अनुमान है। और हाँ दोस्तों, मेरा आपसे यहाँ पर एक सवाल है कि सेकंड शादी का नाम सुन के जेठालाल इतना खुश क्यों हो रहा था? आपको क्या लगता है इसके बारे में नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि कल एक अप्रैल है और यहाँ पर दोस्तों मैंने दूसरे चैनल गैजेट स्टॉक पर एक वीडियो बनाई है जिसमें मैंने आपको दो ट्रिक्स के बारे में बताया जिससे आप अपने व्हाट्सएप फ्रेंड्स को या अपने नॉर्मल फ्रेंड्स को प्रैंक कर सकते हैं, उनको April fool बना सकते हैं। तो वो वीडियो भी जरूर देख लेना, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा।